ये उड़ीसा के बालेश्वर डिस्ट्रिक्ट में एक भयंकर ट्रेन दुर्घटनाग्रस्त हुई है, जिसमें अब तक करीब 250 से ज़्यादा लोगों की जान चली गई है, लगभग 1200 से ज़्यादा लोग घायल हैं। इसका अभी ऑफिशियल फिगर आना बाकी है, लेकिन अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि ये जो आप कैजुअलिटी देख रहे हैं इसकी संख्या बढ़ने वाली है, क्योंकि आप इस तस्वीर से अंदाज़ा लगा सकते हो ये ट्रेन इतनी जोर से दुर्घटनाग्रस्त हुई है और इसमें तीन ट्रेन इन्वॉल्व है। अब आप ये समझने की कोशिश कीजिए कि आखिर ये ट्रेन दुर्घटनाग्रस्त हुआ कैसे, इसमें मानवीय भूल है या सिस्टम फेल्योर हो गया, या अब इसका जिम्मेदार कौन, इसकी जिम्मेदारी लेगा कौन। आप समझ सकते हो ये इतना बड़ा दुर्घटना होने के कारण जो इतने सारे लोगों की जान गई है उसके जिम्मेदार कौन होंगे। मैं आपको बता दूं, one two eight four one Shalimar Chennai express, जो कि शालीमार से आके चेन्नई की, चेन्नई की ओर जा रही थी, और दूसरी ट्रेन हमारी Bangalore S M B T sir M Visvesvaraya terminal से निकल के हावड़ा की ओर जा रही थी। दोनों पैसेंजर ट्रेन है, फुल्ली पैक्ड रहती है। इसमें जो लोग रहते हैं स्लीपर कोचेज में, इसकी अगर हालत देखोगे तो आप अगर 72 सीट है तो लगभग 150 से ज़्यादा लोग रहते हैं स्लीपर कोच में, क्योंकि वेटिंग वाले रहते हैं, और ये फुल्ली पैक्ड ही जाता है। coromandel express, Shalimar Chennai coromandel express अपने फुल मैक्सिमम परमिसेबल स्पीड पे 130 के एम पी एच पे आ रही थी। उससे पहले क्या हो गया था, जो हमारी S M B T Bangalore Howrah वाली जो ट्रेन है वो चल के जा रही थी और उसके तीन डब्बे पटरी से उतर गए थे और वो दूसरे ट्रैक को ऑब्स्टेकल कर रहे थे, और इसी दौरान एक मालगाड़ी उधर से गुजरने वाली थी, गुजर रही थी, तो उस मालगाड़ी को रोक दिया गया था ताकि मालगाड़ी पैसेंजर ट्रेन से ना टकरा जाए। और उस दौरान हुआ क्या, अब मालगाड़ी रुकी है तो वो ब्लॉक सेक्शन मैंने आपको पहले भी समझाया था, वो पूरा ब्लॉक हो गया और पीछे से coromandel express अपने फुल स्पीड से आ रही है। और ऐसा कहा जा रहा है कि सिग्नल रेड होने की बजाय सिस्टम फेल्योर हो गया। सिग्नल फेल्योर होने की वजह से लोको पायलट, उसके जो क्रू थे, असिस्टेंट लोको पायलट, उनको पता ही नहीं चला कि आगे ट्रैक पे एक मालगाड़ी है, क्योंकि ट्रेन जब 130 के स्पीड से चलती है तो आप अंदाजा लगा लो, ट्रेन अगर आप रोकने की इमरजेंसी ब्रेक भी लगाने की कोशिश करोगे तो कम से कम एक किलोमीटर, कम से कम आठ सौ से एक किलोमीटर डिस्टेंस लेती है ट्रेन रुकने में। और ये 130 के एम पी एच से हम I am sure कि क्रू ने ब्रेक लगाई होगी, इमरजेंसी ब्रेक लगाई होगी, लेकिन रुकते रुकते ये जोरदार टक्कर मारी है मालगाड़ी को। एक गुड्स ट्रेन जिसको रोका गया था उसको खतरनाक से टक्कर मारी गई है। और आप अंदाजा लगाओ आगे के दो कोच आजकल जो कोच रहते हैं उसमें जनरल कोचेज रहते हैं, जिसमें कोई आंकड़ा निकल के नहीं आने वाले, कितने लोग उस जनरल कोच में थे। आप, आप जनरल की हालत देख के अंदाजा लगा लो कितने लोग होंगे उसमें। और इसके सत्रह डब्बे, सत्रह डब्बे बेपटरी हो गए coromandel express के, और सात डब्बे की बहुत बुरी हालत है एक कोच में, अंदाजा लगा लो। और आप, मैं तो सोच नहीं पा रहा हूं कि हम इस दुख की घड़ी में हम, हमारी संवेदनाएं उस परिवार के साथ है जिनके, जिन, जिनके परिवार के लोगों की जान चली गई है, घायल हैं। जो घायल हैं मैं उनके स्पीड, स्पीडी रिकवरी की कामना करता हूं, जल्दी से रिकवर हो जाए। इस पे जो भी अपडेट आती रहेगी मैं आपको बताता रहूंगा। मैं thanks कहना चाहूंगा उड़ीसा में जो बालेश्वर के लोग हैं उनका भी, वो रात भर लगे रहे इस रेस्क्यू ऑपरेशन में, साथ देते रहे, जो एनडीआरएफ और जो बाकी ऑफिशियल थे उनको सपोर्ट करते रहे। हॉस्पिटल में लाइन लगी हुई है लोगों का ब्लड देने के लिए, वो अपना ब्लड देने के लिए, क्योंकि आपको पता है कितने अभी आ, सारे अस्पताल पैक हो गए हैं, बहुत सारे लोगों को भुवनेश्वर, कटक रेफर किया।